Hello aspirants, welcome to Adda247 CLAT channel. और आज बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू की। तो ये इशू है जातिवाद का, कि क्या इंडिया में जातिवाद नाम की कोई इशू है। तो आज बात करेंगे रिजर्वेशंस की, हिस्ट्री समझेंगे, कुछ केस लॉज देखेंगे और क्या इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं हमारे भारतीय संविधान में। तो आइए बने रहिए वीडियो के आखिरी तक, आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन इससे मिल जाएगी। तो वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं बता दूं कि एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट है आप सभी के लिए। यहाँ पे आप लोगों के लिए आज़ादी के उपलक्ष्य में अभी हमने फिफ्टींथ अगस्त सेलिब्रेट किया, तो उसके उपलक्ष्य में हम आपके लिए डिस्काउंट लेकर आए हैं। 82% का डिस्काउंट है सारे लॉ प्रोडक्ट्स में। आप चाहे मॉक लें, आप चाहे बुक्स लें, या चाहे आप कोई भी हमारे बैच लें। और अगर आप महापैक लेते हैं तो आपको उसमें टू एक्स वैलिडिटी मिलेगी। इसका मतलब अगले CLAT तक आप यूटिलाइज कर सकते हैं। आप मेरा कोड लगा सकते हैं NAM eighty, N A M eighty, and आपको 82% ऑफ मिलेगा कोड लगाने के बाद। ठीक है, तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, समझते हैं कि क्यों रिजर्वेशन आया, क्या कंसेप्ट था। तो जो प्राइमरी कंसेप्ट था वो ये था कि हमें सोशल अपलिफ्टमेंट करना था। तो जिस प्रकार से हमारी सोसाइटी एक तरीके से डिस्क्रिमिनेशन की तरफ बढ़ रही थी कास्ट के कारण, तो डेफिनेटली जब इंडिपेंडेंस हमें मिल गई तो किसी प्रकार से जो प्रिंसली स्टेट्स क्योंकि ज़्यादा थे, जब उनका रीयूनियन हुआ और कहीं ना कहीं अपर कास्ट की पॉपुलेशन ने डोमिनेंस दिखाना शुरू किया, तो ये एरिया था कि एजुकेशन हो गया, चाहे पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन हो गया, तो इन एरियाज पे हमें कहीं ना कहीं एक लेवल प्लेइंग फील्ड बनानी थी, जो कि डॉक्टर अंबेडकर का विजन था। तो इसी विजन को अचीव करने के लिए रिजर्वेशन की उत्पत्ति होती है, शुरुआत होती है, और अंबेडकर जी का बहुत ही शानदार विजन था, लेकिन जो आगे चलकर कहीं ना कहीं डिस्टॉर्ट हो गया। तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करें तो ये चीज़ ब्रिटिश एरा से चली आ रही है, जब उन्होंने कुछ एरियाज रिजर्व किए थे, कुछ जगह रिजर्व की थी पॉलिटिकल सेंस में, जो उनकी कैबिनेट थी, जो उनकी काउंसिल थी, तो वहाँ पे उन्होंने बैकवर्ड क्लासेस के लिए, तो अधिकतर जो अधिकांश कास्ट थे वो बैकवर्ड ही माने जाते थे उस समय, उनके नोटिफिकेशन अलग थे। अब जैसे आज हमारे पास इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है और हम अलग से डी नोटिफाई करते हैं ट्राइब्स को, कास्ट को जो बैकवर्ड हैं, लेकिन ब्रिटिशर्स का कैलकुलेशन थोड़ा अलग था, बट नॉनदलेस रिजर्वेशन का कंसेप्ट उस समय भी था। जब इंडिपेंडेंस मिल गई, कॉन्स्टिट्यूशन बना, तो बी आर अंबेडकर ने कुछ स्केड्यूल कास्ट और स्केड्यूल ट्राइब्स बनाए। तो हमारे पास इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 12 स्केड्यूल्स हैं इन टोटल, जिसमें कुछ कास्ट और ट्राइब्स को ऐड किया गया है और उन्हीं को बोला जाता है स्केड्यूल कास्ट और स्केड्यूल ट्राइब। आज के डेट में पावर प्रेसिडेंट को दी हुई है आर्टिकल 342 के अंदर कि वो सेलेक्ट कर सकते हैं कौन सी ट्राइब होगी स्केड्यूल ट्राइब। तो डी नोटिफिकेशन की पावर उन्हें दी गई है, जिसके ऊपर विवाद भी चल रहा है कि स्टेट को ये पावर देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है कि स्टेट को ये पावर दी जा सकती है। ठीक है, तो बात करें जो प्रमुख हमारे आर्टिकल्स हैं, जो प्रोविजंस हैं, वो आर्टिकल 15 4 16 4, जहां पे आर्टिकल 15 4 के हेल्प से अगर आप स्केड्यूल कास्ट स्केड्यूल ट्राइब के हैं तो आपको मिल जाएगा एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में रिजर्वेशन, जिसका परसेंटेज अभी के डेट में 59% का है इंक्लूडिंग EWS। 16 4 में आपको सेम रिजर्वेशन मिलेगा पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में, अगर आपको कोई भी सरकारी नौकरी लेनी है तो आप 16 4 के तहत ले सकते हैं। आर्टिकल 335 बताता है कि एससी और एसटीज को पब्लिक सर्विस में कंसिडर करना चाहिए। तो जितनी भी स्टेट सर्विसेज के एग्जामिनेशन होते हैं, जो पब्लिक सर्विस है, आप देखे होंगे union public service, state public service, तो ये जितने भी पब्लिक सर्विस एग्जामिनेशन है यहाँ पे इनका कंसिडरेशन होता है। अब अगर मेजर रिजर्वेशंस की बात करें तो एस सी एस टी तो शुरू से था, इवेंचुअली ओबीसी को भी रिजर्वेशन दिया गया और इसके लिए बनाई गई थी मंडल कमीशन। तो मंडल कमीशन के रिकमेंडेशन पे अदर बैकवर्ड क्लास को भी हमने रिजर्वेशन दिया और पहला जो केस था वो 1951 में था। 1951 में पहली बार भारतीय संविधान को अमेंड किया गया और अमेंड करके 15 क्लॉज 4 को जोड़ा गया, जिससे कि रिजर्वेशन को दिया गया था इन कम्युनिटीज़ में। इसके बाद 103rd अमेंडमेंट से EWS reservation लाया गया, तो जनरल कैटेगरी के वो लोग जिनकी इनकम 8 लाख रुपए से कम है उनको इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के तहत रिजर्वेशन दिया जाएगा 10% का। तो ये आया था 103rd अमेंडमेंट से 2019 में। अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट केस की बात करें तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट केस है जहाँ पे पहली बार M R Balaji versus state of Mysore के केस में 50% की लिमिट रखने बोली गई थी। उसके बाद Indira Sawhney versus Union of India के केस में इन रिजर्वेशंस की वैलिडिटी पे सवाल उठाए थे और कोर्ट ने बोला था कि आप 50% एक्सीड कर ही नहीं सकते। तो फर्स्ट टाइम यहाँ पे डिस्कस हुआ था, लेकिन इंदिरा साहनी में स्पेसिफिकली बोल दिया गया कि 50% ही लिमिट रहेगी, आप उसको क्रॉस नहीं कर सकते। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि अभी तो हमारा परसेंटेज 59 है तो ये कैसे हुआ। तो जब EWS आया यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन आया, तब सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ किया कि ये 10% कॉन्स्टिट्यूशनल है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो अब हमारा टेक्निकली 59% है लीगली एंड ऑफिशियली। और ये दो जजमेंट है M Nagaraj versus Union of India. तो पहले प्रमोशन में रिजर्वेशन नहीं मिलता था, तो आपको पहले जॉब मिल जाएगी लेकिन प्रमोशन आपको अपने स्किल के बेसिस पे करना है। लेकिन 2006 में जजमेंट आया, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ कर दिया कि अब आप प्रमोशन में भी रिजर्वेशन दे दीजिए। अब उसके बाद एक जजमेंट आता है जरनैल सिंह वर्सेस लक्ष्मी नारायण गुप्ता। तो ये था कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने बोला अब आप प्रमोशन में यूं ही रिजर्वेशन नहीं दे सकते, आपको एक क्वांटिफाइबल डेटा देना पड़ेगा, यानी कि आपको एक डेटा प्रेजेंट करना पड़ेगा स्टेट का, जिसमें आप ये दिखाएंगे जिस कास्ट को आप दे रहे हैं वो कास्ट अंडर रिप्रेजेंटेड है, यानी उस कास्ट को ना ही रिप्रेजेंटेशन मिला है ना ही ढंग की अपॉर्चुनिटी मिली है, और इसी के चलते आप उन्हें प्रमोशन में रिजर्वेशन दे रहे हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लैंडमार्क केस थे।
अब आइए समझते हैं क्या डिबेट और कंट्रोवर्सी है, क्यों ये जातिवाद का इशू आता है। अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन की लैंग्वेज देखेंगे जो बोलती है सोशल एंड एजुकेशनली बैकवर्ड। अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये है कि आज के वो लोग जिनके माता-पिता आईएएस ऑफिसर हैं या जिनके माता-पिता कलेक्टर हैं, आईपीएस हैं या फिर इनकम टैक्स ऑफिसर हैं, किसी के पिताजी माताजी मंत्री हैं, बड़ी-बड़ी पोस्ट में होने के बाद भी आप कैसे अपने आप को सोशल एंड एजुकेशन बैकवर्ड बता सकते हैं? माना कि आज से तीन जनरेशन पहले एक कास्ट के साथ गलत हुआ था, लेकिन क्या आज हमारी यंग कम्युनिटी, क्या आज का यूथ भी इस चीज़ को रेडी नहीं है एक्सेप्ट करने के लिए कि आज आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो रहा है? और एक सरप्राइजिंग चीज़ कि जो एक्चुअल में स्केड्यूल ट्राइब और स्केड्यूल कास्ट है जो आपको मिल जाएगा नॉर्थ ईस्ट के मणिपुर में, या आपको झारखंड के रूरल एरियाज में मिलेगा, या आपको आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के रूरल एरियाज में मिलेगा। मैं बेट करता हूं कि आप उनसे जाके पूछिए कि नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी क्या होती है, आप उनसे पूछिए इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी क्या होता है, उन्हें इनका कोई भी आइडिया नहीं है, क्योंकि वो हैं actual social and educational backward, जो गांव के उस कोने में पड़े हैं, उनको कुछ भी नहीं पता और उनको रिजर्वेशन नहीं मिल पाता है। तो अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में बात चली है कि क्रीमी लेयर कंसेप्ट लाना चाहिए एससी और एसटी के लिए भी। अगर आप क्रीमी लेयर के नीचे आते हैं, यानी आपकी इनकम आठ लाख से कम है, तभी आपको रिजर्वेशन मिलेगा, और अगर आठ लाख से ज़्यादा है तो रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। और हमारा मानना है कि इससे एक रियल इक्वालिटी अचीव होगी। तो आज जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है जाति के बेसिस पे, ये कहीं ना कहीं क्वालिटी को भी हैम्पर करता है। आज का यूथ ये मान के बैठा है कि मुझे तैयारी करने की ज़रूरत नहीं है, पहले मैं एग्ज़ाम निकालूंगा, फिर मैं जॉब निकालूंगा और फिर मैं जॉब की प्रमोशन भी निकालूंगा, तो मुझे कहीं मेहनत करना ही नहीं है। और इससे हमारा यूथ कहीं ना कहीं नीचे जा रहा है। तो यहाँ पे सवाल ये नहीं है कि हम जातियों में भेद कर रहे हैं, सवाल ये है कि हम एक स्किल्ड यंग क्राउड बनाने में फेल हो जा रहे हैं, हम एक एबल्ड यंग क्राउड बनाने में फेल हो जा रहे हैं, क्योंकि हमें चीज़ें मुफ्त में मिल रही हैं जबकि हम वो डिज़र्व नहीं करते। तो आज हम सारी चीज़ें, सारे रिसोर्सेज सबको एक साथ अवेलेबल है। यही यूट्यूब है जिससे आप भी पढ़ रहे हैं, यही यूट्यूब है जिससे आठ लाख कम वाला भी पढ़ रहा है, यही यूट्यूब है जिससे एक करोड़ की सैलरी वाला भी व्यक्ति पढ़ रहा है। तो रिसोर्सेज सेम हैं, सारी चीज़ें सेम हैं, इसलिए क्रीमी लेयर का कंसेप्ट ज़रूरी है कि जिससे लोगों को एक्चुअल जहां नीड है उन्हें रिजर्वेशन मिल सके। तो ये कुछ चैलेंजेस हैं, हमें रिफॉर्म्स चाहिए और क्योंकि आज ये एक वोट बैंक बन चुका है, सरकार इसे चेंज करने में डेफिनेटली डरेगी क्योंकि बहुत बड़ी कम्युनिटी इसमें इन्वॉल्व है जिससे सरकार के वोट कम हो सकते हैं। तो डेफिनेटली कहीं पर भी डेवलपमेंट के आगे आता है खुद का पोजीशन, तो पॉलिटिकल पोजीशन, पॉलिटिकल पावर, इनके चलते हमें शायद डिले हो, लेकिन मुझे विश्वास है कि हम ये बहुत जल्दी अचीव कर लेंगे, जिससे हम आने वाले समय पर एक बेटर फ्यूचर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, एक बेटर क्वालिटी। वरना आज आप देखें तो यूनाइटेड स्टेट्स के टॉप कंपनीज के सीईओ सिर्फ इंडियंस हैं और ऐसे कई भी बड़े-बड़े एग्जाम्पल हैं। ऋषि सुनक का एग्जाम्पल है जो इंडियन ओरिजिन के हैं लेकिन बने यूके के प्राइम मिनिस्टर, और ऐसे कई लोग हैं जो इंडिया से बाहर जा चुके हैं। वो यही कारण था कि यहाँ पे हमने क्वालिटी प्रोवाइड नहीं करा पाए। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने मिला होगा। आपकी क्या राय है प्लीज़ हमें कमेंट्स में बताएं। और ये वीडियो मेरा एक न्यूट्रल एक्सप्रेशन था, एक, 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 एक स्ट्रक्चर है जो हम देख रहे हैं रिजर्वेशन को लेकर। किसी भी कास्ट से, किसी भी व्यक्ति से, किसी भी लोगों से कोई हमें परेशानी नहीं। It's just a discussion of a policy. तो हमें एक हेल्दी डिस्कशन रखना है, हमें सॉल्यूशन पे ध्यान देना है और हमें साथ मिलकर इसे अचीव करना है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं कंटेंट्स ऐसे लेके आता रहता हूँ। तो thank you, I will see you in the next video.